नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भारत में सबसे अधिक लिंगानुपात कहाँ है, क्योंकि अभी जो है Civil Registration System Report जो है इसके माध्यम से बताया गया है भारत में सबसे कम लिंगानुपात कहाँ है, भारत में सबसे मृत्यु दर सबसे ज्यादा कहाँ पर है, सबसे कम कहाँ पर है। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। और ये एक इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है कि सबसे ज्यादा अभी हाल ही में आ, किसके अंदर लिंगानुपात अधिक चल रहा है। लिंगानुपात अधिक का मतलब होता है कि यहाँ पर लड़कियां की संख्या, मतलब कि लड़कियां और लड़के, इनके अंदर गैप बहुत कम आ जाता है, यानी बहुत बढ़िया कंडीशन होती है, इसका मतलब यह हो जाता है। अब जैसे कि आपने बहुत टाइम से सुनते आ रहे हो कि हरियाणा में लिंगानुपात बहुत ज्यादा खराब स्थिति में है, क्योंकि वहां लड़कियों की संख्या कम है, क्योंकि हजार लड़कों के ऊपर, ये ये हम बहुत टाइम से सुनते आ रहे थे। अब यहाँ पर स्थिति बदल चुकी है। काफी टाइम से गवर्नमेंट ने जो स्कीम चला रखी थी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उसका कितना असर पड़ा है, इन तमाम बातों को इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हाल ही में क्या है, जारी 2020 नागरिक पंजीकरण रिपोर्ट प्रणाली रिपोर्ट, यानी Civil Registration System Report, इसके ऊपर इंपॉर्टेंट एक स्टैटिक्स डेटा तैयार किया गया है। वहां पर उसमें बताया गया है कि वर्ष 2020 में देश में जन्म के समय सबसे अधिक लिंगानुपात केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख को दर्ज किया गया। इसका मतलब क्या हुआ है कि लद्दाख में 1104 लड़कियां हैं 1000 लड़कों पर, यानी काफी बढ़िया प्रोग्रेस किया है लद्दाख ने। यहां पर यह बात बोली गई है। यहां देखेंगे तो फाइव स्टेट्स, टॉप फाइव स्टेट और यूटीज आती हैं, जिसमें लद्दाख हो जाता है, Arunachal Pradesh आ जाता है, अंडमान निकोबार आइलैंड आ जाता है, त्रिपुरा आ जाता है, केरला आ जाता है। तो इसके बाद जो बॉटम फाइव स्टेट की अगर बात करें तो मणिपुर यहाँ पर है 880, काफी बुरी कंडीशंस यहाँ पर है। दादर और नगर हवेली एंड दमन दीव 1898 आ जाता है यहाँ पे, 898। यहाँ पर गुजरात आ जाता है 909, हरियाणा 916। अब हरियाणा की बात करें तो कभी ना कभी यहाँ पर 900 से भी नीचे हुआ करता था और इसने काफी ज्यादा प्रगति की। और ये तो 2020 की रिपोर्ट है बताई जा रही है, 2019 की बात करें तो उसके अंदर हरियाणा का नाम भी नहीं था। तो यहाँ देखेंगे तो बहुत सारे राज्यों ने बहुत प्रोग्रेस किया है। राजस्थान भी हुआ करता था, लेकिन अब राजस्थान भी यहाँ से हट गया है। हाँ, मध्य प्रदेश आ जाता है 921। तो यहाँ बहुत अच्छे से स्कीम हम कह सकते हैं जो गवर्नमेंट के द्वारा चलाई गई है वो वर्क की है। अब बात करते हैं ये जो रिपोर्ट है वो पब्लिश किसके द्वारा की गई है। कोई तो रिस्पेक्टिव पर्सपेक्टिव जो है, जो एक डिपार्टमेंट होता होगा जो इस रिपोर्ट को जारी करता होगा। खैर, इस रिपोर्ट को जारी करने वाला है भारत का महापंजीयक द्वारा इसको प्रकाशित किया जाता है, यानी register registrar general of India. ये काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है क्योंकि पूछ लिया जाता है। अब इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि इसकी स्थापना कब हुई, ये और क्या-क्या काम करता है। आ, हमारे देश के अंदर आप देखेंगे ना कि जन्म और मृत्यु इन दोनों का रजिस्ट्रेशन करवाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब वो कौन से एक्ट के तहत हुआ था इसको भी हम कवर करने वाले हैं। देखिए, जन्म के समय आप एक लिंगानुपात को समझिए। जन्म के समय लिंगानुपात प्रति हजार पुरुषों पर जन्म लेने वाली महिलाओं की संख्या है। अब एग्जाम में एक आपको ऑप्शन के तौर पे दिया जा सकता है कि लिंगानुपात कहते किसको, तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है। जनसंख्या के लैंगिक अंतर के मापने का यह एक महत्वपूर्ण संकेतक है, मतलब कि जेंडर गैप कितना है किसी भी जगह पे, किसी भी स्टेट में, किसी भी कंट्री के अंदर, तो ये बताता है कि यहाँ पर जेंडर गैप काफी ज्यादा चल रहा है। अभी देखिए मणिपुर के अंदर जेंडर गैप काफी ज्यादा चल रहा है क्योंकि यहाँ पर 880 ही लड़कियां हैं एज कंपेयर टू 1000 लड़कों के ऊपर, तो यहाँ पर जेंडर गैप ज्यादा चल रहा है। अब यहाँ पर जेंडर गैप तो बिल्कुल ही नहीं है। अब ये कह सकते हैं कि या तो रिवर्स हो चुका है, लड़के कम हो गए हैं, लड़कियां ज्यादा हो गई हैं। अब यहाँ पर स्कीम चलाई जा सकती है, बेटे बचाओ बेटे बढ़ाओ। खैर ये सब चीजें मजाक में आ जाती हैं। खैर अब बात करते हैं what is registrar general of India, ये क्या है। 1961 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी। भारत सरकार ने मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने इसकी स्थापना की थी, ये इसी के तहत आता है। ये यह भारत की क्या क्या काम करते हैं, जनगणना और भारत में भाषा सर्वेक्षण सहित भारत में जनसंख्या की सर्वेक्षणों के परिणाम, उनकी व्यवस्था, संचालन, विश्लेषण, इसका काम किया जाता है। यानी डेमोग्राफिक सर्वे किया जाता है इसके द्वारा, जिसमें सेंसस आ जाती है, लिंग्विस्टिक सर्वे आ जाता है। लिंग्विस्टिक सर्वे यानी भाषा कैसे कैसे, कितनी भाषा बोलने वाले हमारे देश के अंदर लोग हैं, ये काम जो है वो Registrar General of India के द्वारा करवाया जाता है। और जो यहाँ पर इसकी इसको कौन संभालता है, तो यहाँ पर इसको संभालने का काम होता है एक सिविल सेवक होता है जो रजिस्ट्रार के पद पर नियुक्त होता है, और इस जो इस सिविल सर्विस की जो रैंक है वो जॉइंट सेक्रेटरीज के समान होती है। तो एक काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, यानी एक IAS लेवल के अधिकारी ही यहाँ तक जाते हैं, IPS लिख दिया मैंने, IAS लेवल के अधिकारी ही यहाँ तक जाते हैं। अब यहाँ पर ये बात तो सेम होगी, वही रिपीट होगी। अब यहाँ आपको ध्यान रखना है कि Civil Registration System जो इंडिया के अंदर ये पूरी एक यूनिफाइड प्रोसेस है जिसके अंदर परमानेंट है, कंपलसरी है और बहुत सारी इंपॉर्टेंट इवेंट्स को ये रिकॉर्ड करता है, जैसे बर्थ हो गया, डेथ होगी, स्टिल बर्थ यानी जन्म मृत्यु ही, यानी कि जन्म जब पैदा हुए तभी मृत्यु थे, इन सब चीजों को ये एक डेटा के रूप में जनरेट करता है। अब ये जनरेट करके इससे क्या फायदा होता है, देखिए गवर्नमेंट कोई भी स्कीम चलाना चाहेगी तो वह ये देखेगी ना यहाँ पर मातृ मृत्यु दर कितनी है, यहाँ पर जन्म दर कितनी है, यहाँ पर बच्चे जो पैदा होते हैं उसी वक्त मर जाते हैं, तो वो सारी उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है। उसके अकॉर्डिंग वहां पे प्लान चलाया जाता है कि यहाँ पर क्या कमी है, कि यहाँ पर मृत्यु दर ज्यादा है, तो इन सब चीजों को देखकर ही ये प्लानिंग की जाती है गवर्नमेंट के द्वारा। अब भारत में जो है जन्म और मृत्यु का पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य कब हो गया था? जन्म एवं मृत्यु पंजीकरण यानी registration of birth and death एक्ट आया था 1969, इसके द्वारा ये अनिवार्य हो गया है कि आप जन्म और मृत्यु को रजिस्टर करवाएंगे। यहाँ पर घटना के स्थान के अनुसार ही ये सब चीजें की जाती हैं। अब यहाँ पर बात करें जो गृह मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर 2020-21 में अब ये क्या है, वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार केंद्र सरकार अब क्या कर रही है, न्यूनतम मानव इंटरफेस के साथ वास्तविक समय में जन्म और मृत्यु के पंजीकरण को सक्षम करने के लिए नागरिक पंजीकरण प्रणाली में सुधार करने की योजना बना रही है। यानी कहें इसको ऑटोमेटेड करने की परियोजना चल रही है गवर्नमेंट के द्वारा। इससे और ज्यादा इजी हो जाएगा, ह्यूमन इंटरफेस इसके अंदर और कम हो जाएगा, सारी चीजें आपको रियल टाइम में इन सब चीजें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएंगी। रियल टाइम का मतलब है कि अभी फिलहाल देश के अंदर क्या कंडीशन चल रही है वो रियल पोजीशन आपको बताई जाएगी। ये बहुत बढ़िया एक प्रोसेस है। जन्म और मृत्यु पंजीकरण यानी RBD, RBD अधिनियम, इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, जन्म और मृत्यु पंजीकरण अधिनियम को वर्ष 1969 के अंदर लाया गया था। देश भर में जन्म और मृत्यु के पंजीकरण को एक रूपता यानी यूनिफाइड तरीके से किया जाएगा, यूनिफॉर्मिटी लाई जाएगी, कोई भी कहीं पर अलग-अलग तरीके से नहीं किया जाएगा। अनिवार्य कर दिया गया था कि जन्म को, मृत्यु को और मृत जन्म, इन सब को आपको रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है। देश में जन्म और मृत्यु का पंजीकरण राज्य सरकार द्वारा नियुक्त पदाधिकारी करते हैं। और यहाँ पर आपको देखना है कि जो डायरेक्टरेट ऑफ सेंसस ऑपरेशन होते हैं उनके अंडर में जो सब ऑर्डिनेशन ऑफिसेज आते हैं, मतलब कि एक पूरे भारत में एक सेंसस करने वाला एक ऑफिस हो गया और इन्होंने अपने ऑफिस बना रखे हैं अलग-अलग राज्यों के अंदर, यहाँ पर यानी इनके सब ऑफिस ही होते हैं। अब ये जो है इनको जो भी एरिया प्रोवाइड कर रखा है, इनको कोई भी एरिया, कोई भी क्षेत्र इनको प्रोवाइड कर रखा है, उसकी पूरी जिम्मेदारी ये लेते हैं कि हाँ अगर कोई गलती हुई तो ये जो डिवीजन है, सब डिवीजन है, ये इसकी पूरी जिम्मेदारी लेगा, इसकी निगरानी यही रखेगा। तो ये सब चीजें होती हैं। क्लियर। अब रिपोर्ट के प्रमुख बिंदुओं की बात कर लेते हैं। देखिए, जन्म के समय उच्च लिंगानुपात यानी यहां पर बात करें Sex Ratio बर्थ। अब यहां पर 2020 की रिपोर्ट की बात करते हैं, Ladakh में 1104, इसके बाद Arunachal Pradesh आता है 1011, अंडमान निकोबार द्वीप समूह आ जाता है 984, त्रिपुरा आ जाता है 974, केरल आ जाता है 969, ये दर्ज किया गया है। और सबसे उच्चतम लिंगानुपात जो है 2019 के अंदर Arunachal Pradesh हुआ करता था 1024, अभी फिलहाल 1011 आ गया है। इसके बाद नागालैंड आया करता था, मिजोरम था, अंडमान निकोबार द्वीप समूह था। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह पहले 965 था, अभी 984, तो यहाँ पर प्रगति की है। जन्म के समय लिंगानुपात पर महाराष्ट्र, सिक्किम, उत्तर प्रदेश, दिल्ली में अभी फिलहाल कोई यहाँ पे इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। और जन्म के समय सबसे कम लिंगानुपात अगर हम बात करते हैं 2020 में जन्म के समय सबसे कम लिंगानुपात दर्ज करने वाले पांच जो टॉप राज्य हैं, जिसमें मणिपुर आ जाता है, दादर नगर हवेली, दमन दीव 980, 900 898 है, गुजरात 909 है, हरियाणा 916 है, मध्य प्रदेश 921 आ जाता है। ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है और ये सारे आपको लिखा लिखाया मिलेगा, लिखना नहीं है, ये आपको लिखा लिखाया मिल जाएगा। पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। फिर से बता देता हूँ, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, वहां से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ताकि ये सारी चीजें आपको लिखने में कम, आपको याद करने, आप इसके ऊपर ज्यादा टाइम दे सकें। आपके फोन में रहेगी, आपके लैपटॉप में रहेगी, या इवन आप प्रिंट आउट निकाल सकते हो इसका। देखिए 2019 में सबसे कम लिंगानुपात में गुजरात हुआ करता था, फिर असम, मध्य प्रदेश और जम्मू कश्मीर। लेकिन अब यहाँ पर पोजीशन बदल गई है, क्योंकि करंट जो है आपको ध्यान रखनी है कि क्या स्टेटस चल रहा है। अब इसके बाद जन्म दर देखिए, नागालैंड हो गया, एक मिनट कहाँ गया, नागालैंड, पुदुचेरी, तेलंगाना, मणिपुर, दिल्ली, Arunachal Pradesh, पश्चिम बंगाल, केरल, गुजरात, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, असम, तमिलनाडु, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, मिजोरम, चंडीगढ़, ये जितने भी राज्य हैं यहाँ पर रजिस्ट्रेशन में गिरावट आई है जन्म दर में। ओके, और जो रजिस्ट्रेशन है जन्म दर में लक्षद्वीप, बिहार, हरियाणा, सिक्किम, मध्य प्रदेश, राजस्थान, इनमें वृद्धि दर्ज की गई है। अब बात करते हैं मृत्यु दर, जहां पर मृत्यु दर हुई है महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, नागालैंड, हरियाणा, कर्नाटक, तमिलनाडु, सिक्किम, पंजाब, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, अंडमान निकोबार और असम में वर्ष 2019 की तुलना में 2022 में मृत्यु दर में वृद्धि दर्ज की गई है। बिहार में सबसे अधिक मृत्यु दर हुई है 18.3%, इसके बाद महाराष्ट्र 16.6%, असम 14.7% के साथ वृद्धि हुई है यहाँ पर। इस बीच मणिपुर, चंडीगढ़, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पुदुचेरी, Arunachal Pradesh, केरल राज्य जैसे राज्यों में वर्ष 2019 की तुलना में 2022 2020 में मृत्यु दर में कमी आई है, यानी अच्छा प्रोग्रेस इन्होंने किया है, खराब प्रोग्रेस यहाँ पर रहा है। शिशु मृत्यु दर की बात करें तो रिपोर्ट में कहा गया है कि 2020 में 1,43,379 जो शिशु हैं मृत्यु दर्ज की गई थी, जिसमें ग्रामीण क्षेत्रों का जो हिस्सा है इसके अंदर 23.4% रहा था और कुल रजिस्ट्रेशन का 76.6% जो शहरी क्षेत्रों में रहा था। लेकिन यहाँ पर एक बात बोली गई थी कि रजिस्ट्रारों को शिशु मृत्यु दर सूचना न देने के कारण ग्रामीण क्षेत्रों में शिशु मृत्यु दर का रजिस्ट्रेशन न होने की चिंता बताई थी कि ग्रामीण क्षेत्र में रजिस्ट्रेशन नहीं हो रही है, जिसके कारण एक सही आंकड़ा वहां से निकलकर नहीं आ पा रहा है। खैर, उम्मीद करता हूं कि ये सारा तमाम आपको इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। फिर से देखिए, ये सारी चीजें लिखने में आपका बहुत ज्यादा टाइम खराब हो जाएगा, इससे बेटर ये है कि पीडीएफ लीजिए। टेलीग्राम का एक लिंक मैंने आपको बोला है कि डिस्क्रिप्शन मिलेगा, तो वहां कर वहां जाकर आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, आपको ध्यान रखना क्योंकि करंट अफेयर्स हैं, वो पूछी जाती हैं कि कहाँ पर किस स्टेट के अंदर मृत्यु दर सबसे अधिक है, सबसे कम है, वो एक सीक्वेंस के अकॉर्डिंग लगाना आ जाता है। तो ये तमाम बातों आपको ध्यान रखनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.